Welcome back, नमस्कार, राम राम, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel talkies talk with Gautam में। आज हम बात करने वाले हैं Netflix पर रिलीज हुई एक मूवी के बारे में। मूवी का नाम है the last mercenary. Jean Claude Van Damme ने इसके अंदर मुख्य किरदार निभाया है ब्रूमे का। आ, बाकी बात करेंगे मूवी के बारे में, कहानी के बारे में, आप लोगों को देखनी भी चाहिए या नहीं, उस सभी के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलते रहें। बात करें कि यार ये मूवी मुझे कैसी लगी, तो मुझे पर्सनली ये मूवी सिर्फ और सिर्फ एवरेज मूवी लगी है, इतनी ज़्यादा कोई खास पसंद नहीं आई है। ये मूवी उन सभी लोगों को पसंद आने वाली है जो लोग एक्शन मूवीज़ देखने के काफ़ी शौकीन हैं। मूवी में कहानी का कोई अता पता नहीं है, मूवी में सिर्फ और सिर्फ एक्शन आप लोगों को देखने को मिलता है। कहानी इसकी कोई खास नहीं है, कहानी लिखने के ऊपर ज़्यादा मेहनत नहीं की गई। जैसा कि आप लोग हिंदुस्तान में देखते हैं कि अगर किसी एक्टर की इमेज बन जाती है एक्शन हीरो की, तो बिना सर पैर की कहानी वाली एक्शन मूवीज़ भी उसको मिल जाती है और वो मूवीज़ इंडिया में चल भी जाती है। लेकिन हॉलीवुड में ऐसा नहीं होता है। ये जो मैंने मूवी देखी है ये मुझे पर्सनली उतना ज़्यादा एंटरटेनमेंट इससे नहीं मिला है, कहानी उतनी ज़्यादा सेटिस्फाइंग नहीं है। हाँ, बांधे जरूर रखती है एक्शन लवर्स को। बाकी इस मूवी में आपको एक्शन के अलावा ना सस्पेंस देखने को मिलता है, ना थ्रिलर देखने को मिलता है, कुछ भी एक्स्ट्रा देखने को नहीं मिलता। कॉमेडी वगैरह तो आप छोड़ ही दीजिए। Jean claude Van damme की जो एक सिग्नेचर स्टाइल है, जैसे यहाँ पर अजय देवगन जैसे दो बाइक पर पैर रख करके बिल्कुल पैरों को स्प्लिट करके जाते हैं, उसी प्रकार जीन क्लाउड की जो एक सिग्नेचर स्टाइल है वो आपको इसमें दो तीन बार देखने को मिलती है। काफी अच्छे एक्शन स्टंट करते हुए वो आपको नजर आ जाते हैं। दो घंटे की ये मूवी है, हिंदी में आप लोग इसको Netflix पर एंजॉय कर सकते हैं अगर आप लोग एक्शन मूवीज के फैन हैं तो। बात कर लेते हैं इस मूवी की कहानी के बारे में, जो कि मैंने आपको बताया काफी ज्यादा सिंपल है। मूवी की स्टार्टिंग में आपको बता दिया जाता है कि भैया Jean claude Van damme का कैरेक्टर ब्रूमे एक सीक्रेट सर्विस एजेंट है। कहीं पर वो अपने मिशन को अंजाम दे रहा है, लोगों के बच्चों को वो बचाता है, कई मुसीबतों से बचाता है, कई अलग अलग प्रोजेक्ट्स पर वो जाता है। मूवी में थोड़ी देर के बाद में आपको पता चलता है कि भैया उसका एक बच्चा भी है जो कि कहीं और दूसरे कंट्री में रहता है, फ्रांस में। उसको उस कंट्री में इम्यूनिटी मिली हुई है, वहाँ की गवर्नमेंट उसका खर्चा पानी उठाती है। ये सब कुछ आपको मूवी की स्टार्टिंग में बता दिया जाता है। कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब Jean claude Van damme के बच्चे की, यानी कि उसके लड़के की आईडी को कोई बंदा चुरा लेता है और उसकी जिंदगी जीने लग जाता है। थोड़ी देर बाद में आप देखते हैं कि सारे झमेले में जीन क्लाउड का बेटा ही फंस जाता है। उसके बाद में वो आता है अपने बच्चे को बचाने के लिए और यहीं से शुरू होता है एक्शन भरा हुआ सफर जो मूवी के अंत तक जारी रहता है। पूरी मूवी में आपको मारधाड़ बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है बजाय मूवी की कहानी के। तो मूवी में इमोशनल वाला टच आपको देखने को नहीं मिलेगा, जो फादर सन वाली बॉन्डिंग होती है वो आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। और Jean claude Van damme के चेहरे पर वैसे भी ज़्यादा एक्सप्रेशन नहीं आते, वो एक्शन मूवीज करते हुए ज़्यादा परफेक्ट लगते हैं, तो वो पूरी मूवी के दौरान एक्शन करते हुए आपको दिखाई देते हैं। मूवी का फर्स्ट हाफ अगर मान के चले तो स्टार्टिंग के एक घंटे की मूवी काफ़ी अच्छी लगने वाली है आप सभी लोगों को। लास्ट के एक घंटे में मूवी थोड़ी थोड़ी डल होती चली जाती है। लास्ट में जो एक्शन सीक्वेंस है वो भी इतने ज़्यादा आप सभी लोगों को पसंद नहीं आते। ये मूवी को अगर मैं रेट करना चाहूँ तो इस मूवी को मैं देना चाहता हूँ पाँच में से सिर्फ और सिर्फ डेढ़ अंक। आईएमडीबी पर इस मूवी की रेटिंग है 5.1 आउट ऑफ 10। ये था हमारा इस मूवी के लिए रिव्यू। अगर आप लोगों ने ये मूवी देख ली है तो मुझे मेरे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि आपको ये मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो मैंने बता ही दिया है, Netflix पर जाइए, एंजॉय करिए। दो घंटे आपको इसके लिए देना पड़ता है।
वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाइए सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको समय पर मिलते रहें। इसी तरह की वीडियोस लेकर के आता ही रहता हूं। तो जिन भी मूवीज का, वेब सीरीज का आप लोग रिव्यू जानना चाहते हैं कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रिव्यू में, तब तक के लिए राम राम, वंदे मातरम।